दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन चुकी है। चेहरा कौन होगा मुख्यमंत्री पद पर और उसके साथ साथ मुख्यमंत्री की टीम कौन सी होगी, उसके अंदर वजीर कौन कौन से शामिल होंगे, इस समय इस सबको लेकर चर्चाओं के बाजार गर्म है। हालांकि नायब सिंह सैनी घोषित मुख्यमंत्री के चेहरा थे भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे या भारतीय जनता पार्टी कहीं चौंका सकती है। हालांकि अधिकांश जो लोगों का नज़रिया है, अधिकांश जो सोच है, वो यही है कि नायब सिंह सैनी haryana के मुख्यमंत्री होंगे और उनको शपथ दिलाई जाएगी 17 अक्टूबर को। केवल फॉर्मेलिटी बाकी है जिसमें कि अमित भाई शाह और मोहन यादव जो केंद्रीय पर्यवेक्षक हैं, देश के गृह मंत्री और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, उनकी मौजूदगी की में haryana विधायक दल की बैठक में नेता चुना जाएगा भारतीय जनता पार्टी विधायक दल का। सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे राज्यपाल के सामने और तारीख और समय तय है। 17 अक्टूबर को सुबह 10 बजे शपथ होगी पंचकुला के सेक्टर 5 के मैदान में। क्या नायब सिंह सैनी के साथ haryana के सभी मंत्री शपथ लेंगे? क्या नायब सिंह सैनी की पूरी ब्रिगेड, पूरी टीम तैयार हो जाएगी? और या फिर अब पहले चरण में कुछ स्थान खाली रहेंगे, कुछ भरे जाएंगे? क्योंकि अगर आपको ध्यान हो तो जब नायब सिंह सैनी ने haryana के मुख्यमंत्री पद का कार्यभार संभाला था 12 मार्च 2024 को, तो उस समय उनके साथ में मात्र 5 मंत्रियों की शपथ हुई थी। बाकी मंत्रियों की शपथ में पूरा अड़ंगा रहा था और वो आदर्श आचार संहिता जारी लगने के बाद में जो लोकसभा चुनाव के लिए थी, उसके बाद बाकी के वजीर बने, बाकी के मंत्री बने। तमाम उंगलियां भी उठी थी, लेकिन जो हुआ वो सब आपके सामने है। अब बात यह है कि क्या नायब सिंह सैनी अगर मुख्यमंत्री बन रहे हैं तो क्या फिर, और या फिर जो भी मुख्यमंत्री है, क्या पूरी टीम उस दिन शपथ लेगी? haryana के वजीर कौन-कौन हो सकते हैं? मुख्यमंत्री के पद पर नाम पर चर्चा करना ज़्यादा उचित, मैंने आपसे पहले ही कहा, क्योंकि नायब सिंह सैनी का नाम घोषित रहा है पहले से ही। अगर भारतीय जनता पार्टी ने कोई नया प्रयोग ना किया या कोई बड़ा करिश्मा ना हुआ तो नायब सिंह सैनी का नाम तय है। बात आ जाती है मंत्रियों की। मंत्री कौन-कौन होंगे, कितने मंत्री शपथ ले सकते हैं? राजनीतिक गलियारों में चर्चा ये है कि मुख्यमंत्री के साथ में 10 मंत्रियों की शपथ हो सकती है, यानी कि 10 मंत्री बन सकते हैं कम से कम। haryana के अंदर जो अगर देखा जाए तो जो 15% वाला फिगर है उसके हिसाब से haryana के अंदर 14 मंत्री बनने होते हैं। बनने तो 13.5 होते हैं, क्योंकि 13.5 बन नहीं सकता इसलिए 14 होते हैं, आधा तो किया नहीं जा सकता आदमी को। तो haryana के अंदर मुख्यमंत्री सहित जो मंत्रिमंडल होगा वो 14 सदस्यीय होता है। मुख्यमंत्री के साथ कितने मंत्री पद शपथ लेंगे, इसकी बड़ी चर्चाएं हैं। कुछ चर्चाएं 10 नामों की हैं और कुछ 12 नामों की हैं।
होगा क्या, ये सत्रह तारीख को ही पता चलेगा और लगभग सोलह तारीख की देर शाम तक नाम आने सामने हो जाएंगे। जिनके पास फ़ोन जाएगा, जिनके पास संदेश जाएगा, वो मंत्री बनेंगे। चर्चाएं इस प्रकार की है कि कास्ट वाइज और लोकसभा स्तर वाइज, यानी कि जाति के हिसाब से कौन नेता मुख्यमंत्री, कौन नेता जाति के हिसाब से मंत्री बन सकते हैं, किन नेताओं का उनकी जाति समीकरण के आधार पर नंबर लग सकता है। ये तो तय है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो विधायक बने हैं, अड़तालीस सदस्य जो विधायक हैं, उस अड़तालीस सदस्यीय विधायक दल के अंदर आठ पंजाबी विधायक हैं सबसे ज़्यादा, उसके बाद सात ब्राह्मण विधायक हैं, उसके बाद में छः विधायक हैं जाट समाज से, उसके बाद में छः ही विधायक हैं यदुवंशी यादव समाज के। फिर आप देखें तो उसके बाद में चार विधायक गुजर समाज के हैं, इसके साथ में आठ दलित हैं, जिसके अंदर पाँच एस सी ए और तीन S C B, S C A और एस सी बी वाला अब चलेगा चलन आगे। तो इस लिहाज से अड़तालीस जो विधायक हैं उनमें से किस किस का नंबर लगेगा, हम प्रयास करेंगे आपको बताने का जातिगत आंकड़ों के आधार पर कि कौन सी कास्ट से किसको वजीर बनाया जा सकता है। इस पहली वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा कि वैश्य अग्रवाल समुदाय से, वैश्य अग्रवाल समाज से किन को प्रतिनिधित्व मिल सकता है। अगर मैं आपसे बात करूं तो दो हज़ार उन्नीस की जो सरकार थी, मनोहर लाल जी की सरकार और फिर उसके बाद में नायब सिंह सैनी की सरकार, मनोहर पार्ट वन टू की जो सरकार थी उसके अंदर ज्ञानचंद गुप्ता Haryana विधानसभा के अध्यक्ष थे, लेकिन मंत्री कोई नहीं बना था। बाद में जब नायब सिंह सैनी जी की सरकार बनी तो नायब सिंह सैनी की सरकार के अंदर असीम गोयल मंत्री हुए वैश्य कोटे से, वैश्य अग्रवाल समाज से। इस बार असीम गोयल चुनाव हार गए और ज्ञानचंद गुप्ता भी चुनाव हार गए। विधानसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कौन होगा, इस पर चर्चा अगले वीडियो में। अभी आपसे चर्चा कर रहा हूं मैं मंत्रिमंडल की, और मंत्रिमंडल में वैश्य अग्रवाल समाज से किसको स्थान मिल सकता है। तीन ऐसे विधायक बने हैं वैश्य अग्रवाल समाज के, जिनमें से दो भारतीय जनता पार्टी के सिंबल पर और एक जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी को समर्थन दिया। भारतीय जनता पार्टी के सिंबल पर विधायक बने विपुल गोयल और घनश्याम सर्राफ, और समर्थन दिया देश की सबसे अमीर महिला Savitri Jindal ने। इस तरह से माने तो तीन विधायक भारतीय जनता पार्टी के पास वैश्य अग्रवाल समाज के हो गए, सरकार के पास तीन विधायक हो गए, दो bjp के और एक इंडिपेंडेंट। तीनों ही जो नेता हैं, तीनों ही जो विधायक हैं, Savitri Jindal तीसरी बार विधायक बनी है, घनश्याम सर्राफ चौथी बार विधायक बने हैं, विपुल गोयल दूसरी बार विधायक बने हैं। विपुल गोयल भी सरकार में वजीर रहे हैं, Savitri Jindal भी सरकार में वजीर रही हैं और घनश्याम सर्राफ भी कुछ समय सरकार में मंत्री रहे हैं। भिवानी से घनश्याम सर्राफ आते हैं, फरीदाबाद उनासी से विपुल गोयल आते हैं और हिसार से Savitri Jindal हैं।
तीनों सीटें जो हैं शहरी सीटें हैं और वैश्य अग्रवाल समाज के जो प्रतिनिधि नेता विधायक बनते हैं वो शहरी सीट से ही बनने के चांस ज़्यादा रहते हैं हमेशा ही। अब बात आ जाती है कि किसको पद मिल सकता है, कौन मंत्री बन सकता है। तीनों नामों पर आपसे चर्चा करेंगे और बताएंगे कि किसका नंबर ज़्यादा लग सकता है, किसका चांस ज़्यादा है। सबसे पहले बात कर लेते हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता विपुल गोयल, फरीदाबाद 89 के विधायक। 2014 में विपुल गोयल विधायक चुने गए थे भारतीय जनता पार्टी के। कृष्णपाल गुर्जर के कभी बहुत खासम खास हुआ करते थे, आज भी उनके हंसते मुस्कुराते हुए, माला पहने हुए वो चेहरे, वो फोटो उनके आज भी आपको दिख जाएंगे इस, इस विधानसभा चुनाव के 2024 के चुनाव में। 2014 का जो चुनाव था उसके अंदर कृष्णपाल गुर्जर पक्के सारथी थे विपुल गोयल के। 2024 के चुनाव के अंदर खुद कृष्णपाल गुर्जर बता सकते हैं या खुद विपुल गोयल बता सकते हैं, राज-, राजनीतिक लोग हों या हम जैसे लोग, वो तो केवल अनुमान लगा सकते हैं, अनुमान लगाया जा सकता है कि कैसे संबंध रहे होंगे। लेकिन एक पुरानी कहावत है कि रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना जुड़े और जुड़े तो गांठ पड़ जाए। खैर, ये विपुल गोयल और कृष्णपाल जी की बात है और हम इसके अंदर कोई गांठ की बात नहीं करेंगे। विपुल गोयल 2014 में विधायक बने। कृष्णपाल गुर्जर के अनुशंसा पर राजनीतिक लोग कहते हैं कि उनको टिकट मिला। कृष्णपाल गुर्जर के अनुशंसा पर विपुल गोयल टिकट लेकर के आए, लेकिन जब वो वजीर बने, 2014 में विधायक बने, मंत्री बनने का नंबर उनका आया 2017 के आसपास आते आते। पहले उनको दो ढाई साल नंबर नहीं लगा मंत्री बनने का, बाद में वो मंत्री बने। जब मंत्री बने तो उनके पास उद्योग मंत्रालय जैसा बढ़िया भारी भरकम मंत्रालय आया। राजनीति के अंदर हो या समाजनीति हो, हमेशा कहा जाता है कि इतिहास की नींव पर भविष्य की मंजिल, भविष्य की जो भवन होता है उसका निर्माण हुआ करता है। विपुल गोयल जब उद्योग मंत्री बने तो अगर फरीदाबाद की बात करें तो फिर उनका कृष्णपाल गुर्जर से 36 का आंकड़ा शुरू हुआ। और अगर बात करें ऊपर की तो एक दौर वो था कि जब बात चलती थी मनोहर सरकार पलटने की बात चलती थी, उसके अंदर नाम विपुल गोयल जी का भी आता था, नाम तो फरीदाबाद के पंडित मूलचंद शर्मा का भी आता था, नाम तो राव नरवीर का भी आता था। खैर, मैं चर्चा में हूँ विपुल गोयल को लेकर। 2019 में विपुल गोयल जी को टिकट मिला नहीं। 2024 के चुनाव में विपुल गोयल जी को टिकट मिला। उस सब के बाद में बीच में लोकसभा, विधानसभा, ये चुनाव वो चुनाव, उसकी चर्चा मैं आपसे नहीं कर रहा, लंबा समय हो जाएगा। तो आपसे बात कर लेते हैं सीधे सीधे कि विपुल गोयल जी को टिकट मिला 2024 के विधानसभा चुनाव का, और बड़े अंतर से वो haryana के अंदर जो बड़े मार्जिन है, अड़तालीस हजार के आसपास का बड़ा मार्जिन, इससे विपुल गोयल चुनाव जीते।
चर्चा है कि क्या विपुल गोयल मंत्री बनेंगे, विपुल गोयल को सरकार में वजीर बनाया जाएगा। भारतीय जनता पार्टी की जो राजनीति और रणनीति ऐसी है कि उस पर कोई भी टिप्पणी नहीं कर सकता। कोई व्यक्ति दावे से ये नहीं कह सकता कि चाहे वो कितना ही बड़ा राजनीतिक विश्लेषक हो कि ये होगा। तो क्या विपुल गोयल मंत्री बनेंगे, बात ये आ जाती है। क्या विपुल गोयल को फिर से कोई मंत्रालय मिलेगा? फरीदाबाद लोकसभा के अंदर ही चर्चा है, खासकर फरीदाबाद लोकसभा में चर्चा तो पूरे haryana में है कि क्या अगर वैश्य अग्रवाल समाज से कोई नेता किसी का नंबर लगता है तो उनमें क्या विपुल गोयल का नंबर आ सकता है? अगर सारी बातें देखें अगली पिछली, हालांकि विपुल गोयल का भारतीय जनता पार्टी के आला कमान में भी ठीक ठाक अच्छी पकड़ है, ठीक ठाक पकड़ है विपुल गोयल की। भले ही उनका 2019 का टिकट कला, कटा, लेकिन 2024 का टिकट वो पूरी हनक के साथ लेकर के आए, पूरी हनक के साथ उनका चुनाव हुआ और पूरे बड़े अंतर से वो चुनाव जीते। विपुल गोयल के लिए बड़े नेता भी चुनाव प्रचार करने आए, जनता के बीच उनकी से है ही। लेकिन जो पिछला वाला अनुभव था, जो पिछला वाला अनुभव रहा, क्योंकि अगर एक बात तो ये आ जाएगी कि जब पिछली सरकार थी भारतीय जनता पार्टी की 2019 से 24 वाली, उसके अंदर बहुत सारे विधायक थे। सुधीर सिंगला गुड़गांव के विधायक थे, नरेंद्र गुप्ता फरीदाबाद के विधायक थे, दीपक मंगला पलवल के विधायक थे, घनश्याम सर्राफ विधायक थे, ज्ञानचंद गुप्ता विधायक थे, कमल गुप्ता विधायक थे हिसार से, इसके साथ साथ असीम गोयल विधायक थे, तमाम विधायक थे। लेकिन मनोहर पार्ट टू की सरकार के अंदर कोई अग्रवाल नेता, वैश्य अग्रवाल नेता मंत्री वजीर नहीं बना था और ज्ञानचंद गुप्ता जी बने थे स्पीकर। ज्ञानचंद गुप्ता जी, ये इस अब की बार bjp के दो विधायक और एक इंडिपेंडेंट साथ में। विपुल गोयल जी की बात अगर चलती है तो फिर जो पिछला अनुभव था क्या वो आड़े आ सकता है? और अगर वो आड़े आता है तो क्या जो सरकार की टीम बनेगी उसके अंदर विपुल गोयल का नंबर लगेगा? हालांकि वेबसाइट्स पर, तमाम सोशल मीडिया की वेबसाइट आप देखें तो उसके अंदर उनका चेहरा होता है, लेकिन बड़ा सवाल आ जाता है। और सवाल ये फरीदाबाद के आम जन के अंदर है कि क्या विपुल गोयल मंत्री पद की दौड़ के अंदर बाजी मार जाएंगे? सबसे बड़ी बात आएगी। अगर बात आ जाती है संसदीय क्षेत्र की तो कृष्णपाल गुर्जर की कितनी बड़ी हाँ होगी इस पर भी काफ़ी डिपेंड करेगा। पिछला जो अनुभव था उस पर क्या होगा वो भी डिपेंड करेगा। हालांकि विपुल गोयल का नामांकन कराने के लिए मनोहर लाल भी आए थे और कृष्णपाल भी साथ थे। फिफ्टी फिफ्टी चांस माने जा सकते हैं विपुल गोयल के कि वो मंत्री बन भी जाएं और ना भी बने।
जो मैंने आपको बताया कि जो उद्योग मंत्री बनना और उससे पहले वाला जो मैंने घटनाक्रम आपको बताया कि एक चर्चा में रहता था, मनोहर सरकार की कहीं पलटने की बात आती थी और कुछ नाम चलते थे कि ये नाम चर्चाओं में थे। अगर कहीं वो बात आती है तो फिर क्वेश्चन मार्क लग जाता है। अगला नाम घनश्याम सर्राफ। घनश्याम सर्राफ भिवानी के विधायक, चौथी बार विधायक बने हैं लगातार। 2009 में भी विधायक थे, 14 में भी थे, 19 में भी थे और 24 में भी हुए। घनश्याम सर्राफ बड़ा नाम बन चुके हैं। अब की बार बड़ी चर्चाएं थी 2024 के चुनाव के लिए कि क्या घनश्याम सर्राफ को टिकट मिलेगा या कटेगा। अंतोगत्वा हुआ, टिकट उनको मिला और वो बड़े अंतर से चुनाव भी जीत गए। घनश्याम सर्राफ को वजीर बनाया गया था सरकार के अंदर, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में एक बार कुछ समय के लिए वो मंत्री बने थे, लेकिन लांछन दो लांछन या कुछ आरोप ऐसी कोई बातें रही जिसके चलते घनश्याम सर्राफ जी का मंत्रालय वापस लिया गया। वो मंत्री लंबे समय तक नहीं रह पाए। अगर अब बात आ जाती है घनश्याम सर्राफ के मंत्री बनने की, अगर जातीय समीकरण की बात करें तो मैंने तो आपको पहले ही बताया दो ही विधायक हैं bjp के और एक इंडिपेंडेंट। अगर बात चलती है घनश्याम सर्राफ जी की तो फिर भिवानी का जो लोकसभा क्षेत्र है या भिवानी का और चरखी दादरी का एरिया है, क्या वहाँ से किसी जाट समाज के नेता का भी नंबर लग सकता है? अगर ऐसा होगा तो फिर एक लोकसभा में या एक ज़िले के अंदर दो दो मंत्री कैसे होंगे? और घनश्याम सर्राफ के साथ जो पिछला अनुभव था, अगर उन पर कहीं आरोप थे तो क्या वो अब आड़े नहीं आएंगे जिन आरोप के चलते उनको हटाया गया था? इसलिए घनश्याम सर्राफ का भी आप मान करके चलें कि 50-50 चांस ही बनता है। घनश्याम सर्राफ वजीर बन भी सकते हैं और चांस कम है। घनश्याम सर्राफ के चांस विपुल गोयल से तो काफ़ी कम है। अगर इन दोनों के बीच तुलना होगी तो फिर विपुल गोयल का नंबर ऊपर जाएगा। अब चर्चा तीसरे नाम की। तीसरा नाम है Savitri Jindal, देश की सबसे अमीर महिला। अडानी और अंबानी के बाद धनाढ्यों में जिनका नाम है वो है Savitri Jindal. Haryana की दो बार विधायक रही, जिंदल ग्रुप की मालकिन, जिंदल ग्रुप की मालिक। हिसार की बड़ा जो घराने हैं या देश के बड़े घराने हैं उनमें उनका नाम लिया जाता है Savitri Jindal का। सौम्य और सरल महिला मानी जाती हैं। ओपी जिंदल साहब का हेलीकॉप्टर जो उनका एरोप्लेन क्रश हुआ, उसके अंदर उनका जो दुर्घटना हुई, उस हेलीकॉप्टर की दुर्घटना के बाद में जिसमें जिंदल साहब का देहावसान हो गया, जिंदल साहब का निधन हो गया, उनके स्थान पर सावित्री देवी जी 2005 के अंदर पहली बार जब उपचुनाव हुआ तो विधायक बनी। 2009 में जब दोबारा चुनाव हुआ हिसार का तो फिर विधायक बनी और दूसरी बार विधायक बनने के बाद में वो हुड्डा पार्ट टू की सरकार के अंदर वजीर भी हुई, सरकार में मंत्री बनी।
2014 का चुनाव हार गई, 2019 का चुनाव लड़ा नहीं। उनके बेटे हैं नवीन जिंदल। नवीन जिंदल सांसद हैं कुरुक्षेत्र के, भारतीय जनता पार्टी के। Savitri Jindal की बड़ी चर्चाएं थी, bjp का टिकट मिलेगा, लेकिन बताते हैं कि आरएसएस के प्रेशर में कहें या आरएसएस के अनुशंसा पर, मैं प्रेशर नहीं कहूंगा, अनुशंसा कहूंगा, आरएसएस के अनुशंसा पर टिकट मिला कमल गुप्ता को और कमल गुप्ता तीसरे स्थान पर रहे हिसार के अंदर। बात Savitri Jindal की। Savitri Jindal बड़े अंतर से चुनाव जीती हैं। जितने अंतर से वो चुनाव जीती हैं उससे कम वोट भारतीय जनता पार्टी को वहां मिला, यानी कि जनाधार कम था। बात आ जाती है वजीर मंत्री बनाने की। अगर देखें तो भारतीय जनता पार्टी को कोई जरूरत नहीं है किसी निर्दलीय को विधायक बनाए, लेकिन एक तो वो नवीन जिंदल की माताजी, अगर Savitri Jindal को मंत्री बनाया जाता है तो नवीन जिंदल वैसे ही संतुष्ट हो जाएंगे। नवीन जिंदल के बड़े भाई हैं, उनकी भी भारतीय जनता पार्टी सरकार में, चाहे केंद्र की सरकार हो चाहे राज्यों की सरकार हो, उनमें उनकी ठीक ठाक से है, आना जाना उनका भी है। प्रमुख बड़ा उद्योगपति घराना है, मंत्री पद चलाने का अनुभव है, कोई कंट्रोवर्सी नहीं है। और सबसे प्रमुख बात आ जाएगी कि भारतीय जनता पार्टी अपनी वाहवाही लेट सकती है, पीठ थपथपा सकती है कि देखिए भाई हमारे पास तो पूरा बहुमत था, इसके बावजूद जो तीन इंडिपेंडेंट विधायकों ने हमें समर्थन दिया उनमें से हमने एक इंडिपेंडेंट विधायक को वजीर बना दिया। इसलिए Savitri Jindal का नाम भी पूरी तरह गंभीर चर्चाओं में है। वैश्य अग्रवाल समाज से आती है, वो कोटा पूरा होता है। महिला है तो वो महिला वाला कोटा पूरा होता है। उनके सांसद पुत्र नवीन जिंदल भी इसी बात से संतुष्ट हो जाएंगे कि माताजी मंत्री बन गई। ये सारी बातें मिला करके अगर देखें तो फिर वैश्य अग्रवाल समाज से जो बड़ी दावेदारी बन जाती है वो Savitri Jindal की बन जाती है। महिला प्लस मंत्री प्लस उद्योगपति, मंत्री रही प्लस इंडिपेंडेंट विधायक, सारे अगर कोण मिलाते हैं तो उससे बड़ा मैसेज देने में कामयाब होगी भारतीय जनता पार्टी। और इस लिहाज से मैं कह रहा हूं कि वैश्य अग्रवाल समाज में वजीर बनने में अगर सबसे अधिक नज़दीक है, सबसे ज़्यादा अगर करीब रहेंगी तो वो Savitri Jindal. यानी कि अगर मैं नंबरिंग देने, देना चाहें अगर हम कि वैश्य अग्रवाल समाज के तीन विधायक, उनमें से कौन मंत्री बन सकता है, तो फिर नंबर एक पे Savitri Jindal, नंबर दो पे विपुल गोयल और नंबर तीन पर घनश्याम सर्राफ। आप मेरी बात से कितना सहमत हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।